असलाम वालेकुम वीवर्स मैं हूँ महिरी रंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चेनल अब्दुलबारी की दुनिया क्यूंकि हमारा कोस्टन नंबर 3 कम्पलीट हो चुका है हमने उसके पूरे 8 कोस्टन कर लिये हैं आज हम नए कोस्टन करेंगे यानि के कोस्टन नंबर 4 मैं आपको एक बार फिर रिपीट करवा दूँ क्लास 9 चेप्टर 4 एलजेबरिक एक्सप्रेशन एलजेबरिक फॉर्मूलेज ये हमारा क्लास 9 का चेप्टर 4 है और हमने इसका कोस्टन नंबर 3 को सॉल्फ कर लिया है पास इवलियूड मतलब होता है वेलियूज को जो वेलियूज हमें दी हुई है उस्में पुट करना और उन्हें स्छोड्ससिच शॉड् GD गए यहां कि यहां पर हम सॉल्फ लिखते हैं यह मारा क्वेस्टर नंबर 4 का एक वीस्टरन है और ये का यह हमें यहां पर अलग values दी गई है इसी का ही part 2 है उसमें हमें अलग values दी गई है तो हम दोनों को solve करेंगे यह देखें 2z xz अब यहां लिखते हैं हम by putting the values अब values किस तरीके से put करेंगे हैं यह देखें आप x की जगा हम यह रखेंगे y की जगा यह रखेंगे y की जगा यह रखेंगे आप देखिए आप हमने यहां रखा 3, 3 के ओपर यह cube लगाया y की values है हमारे पास minus 1 ठीक है, minus 2 z की values है हमारे पास यहां पर minus 2 अब देखें नीचे हम इनकी values पूट करेंगे x की values है हमारे पास 3 और z की values है हमारे पास minus 2 यह देखिया यह इतना हो गया हमारा अब 3 को 3 time multiply करने से क्या आता है यह देखिया मैं यहां पर समझें यह एक rough work का portion है 3 को 3 time multiply करने से 27 आता है तो हम यहां लिखेंगे 27 minus 1 यहां पर यह देखें minus minus plus हो रहे है तो यहां पर यह plus हो गया और यह sign multiply हो रही है यानि कि elements 4 हो गए यह देखिया अब 27 बंजा 3 तूजा यह 6 हो गया हमारे पास अब 27 बंजा minus के 27 plus का 4 और यहां पर है हमारे पास minus के 6 अब इसको हम आधा यहां करते हैं यह देखिया minus 27 plus 4 यह मैंने यहां पर उतार लिया है दुबारा से 27 में से 4 minus के तो हमारे पास बचेंगे minus के 23 यह देखिया हमने इस में से इसको निकाल दिया है तो हमारे पास यह आया अब 6 और 23 क्योंकि यह एक divide system का question हो गया इसके साथ देखिया minus से minus minus आपस में cancel हो गया है यहां पर हम 6 को 23 से divide कर देते हैं तो 6 थिरीजा 18 13 में से 8 गए यहां हमने एक carry किया 13 में से 8 गए तो हमारे पास 5 बचें यह रेखिया हमारे पास यह हमने यहां पर लिखना है 6 यहां हम क्या लिखेंगे अपना यह जो हमारा whole का answer है और जो नीचे answer आता है हमारा यह यहां पर आता है ठीक है यह देखिया बिल्कुल simple सा question है बहुत ही easy सा question है यह यहां पर हमने सारी values सिर्फ put की है और उन्हें solve किया है यह देखिया यह हमारा बिल्कुल simple सा question A का part 1 complete हो चुका है आप देखें यह हमारे पास question number 4 है उसका A part है और उसका यह दूसरा हिस्सा है यानि कि आप question में देखें question number 4 है उसका एक हिस्सा हमने कर लिया है और यह इसका दूसरा हिस्सा है यहां हमें question वो ही है सिर्फ values change करके दी हुई है तो हम इन change values से अपने question को solve करने की कोशिश करेंगे देखें सवाल वो ही है सिर्फ values change है ठीके यह question है question 2 यह रेखें यह हमें उतार लिया है अब हम इसे solve करते हैं x cube इसकी जगा हम क्या रखेंगे अपना minus 1 cube y की values हमारे पास minus 9 minus 2 z की values है हमारे पास 4 यह रेखें यहाँ x की values है minus 1 और z की values हमारे पास 4 बहुत easy सा question है सिर्फ evaluate करना है इसे यह रेखें अब हमने क्या करना है 1 को आप कितनी time भी multiply करें वो 1 ही आएगा तो यहाँ minus का 1 as it is ऐसे ही आजाएगा minus क्यों आया है minus को 3 time आप multiply करेंगे तो यहाँ पर minus ही आएगा यह रेखें 2 फोर जा 8 4 बंदा 4 अब minus minus plus 9 बंदा 9 तो 9 minus 8 और यह minus के 4 देखें 9 में से 8 निकाले हैं हमारे पास तो बच्चे हमारे पास 1 4 का 4 यह हमारे पास answer आ चुका है बहुत ही सिंप्ली सा question है यह रेखें यह 4 question number 4 है उसका A हिस्से का यह दूसरा पार्ट है यहाँ पर values चेंज करके दी हुई है हमें question वही है सिर्फ values चेंज है तो यह रेखें यह यहाँ पर हमारा solve हो चुका है अब यहाँ देखें हमारे पास question number 5 का यह B question है यह हमने उतार लिया है अब हम इसे solve करते हैं X के उपर 2 है तो मतलब हमारी values है X की यहाँ पर 4 इसके उपर 2 है Y की values है हमारे पास minus 2 minus 2 के उपर 3 है minus 5 Z के उपर हमारी power है यह रेखें X, Y, Z यानि के X की values है 4 Y की है minus 2 और Z की values है हमारे पास minus 1 4 को 2 time multiply करने से 4 for the 16 हो जाता है minus 2 को 3 time करने से 2 to the 4 4 to the 8 हो जाएगा वो भी minus का minus 5 को आप ऐसे ही छोड़ने पहले 1 को 4 time करने से 1 ही आता है अब यहाँ पे minus minus plus हो गए 2 और 2 2 for the 8 16 8 128 minus के minus 5 और 5 अब यहाँ पर हमारे पास क्या है यह 8 यह देख्या minus 128 और minus 5 यह हो गए हमारे पास minus के 133 अब हम इसे divide सिस्टम में ले आते हैं यह देख्या 8 बंजा 8 हमारे पास बच्चे 5 यहाँ पर बच्चे 3 अब 8 का टेबल पढ़ना है जो 53 से छोटा वर्डा है 8 सिख्जा 40 48 क्या बच्चा 13 में से 8 निकाले तो 5 बच्चे यहाँ पर यह हमारा सिंप्ली सा आंसर आ चुका है 8 16 और यह 5 यह देख्याँ यह बिल्पुल आंसर है यह हमारे कुस्टर नमबर 5 का बी पार्ट था जो के हमने कंप्लीट कर लिया है अमीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार एंड अलाहाफिज मेरे चेनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें और साथ साथ कमेंट्स भी करते रहें